टीम मैच लेट्स गो सुवागत है दोस्तों आप सभी का और आप सभी का स्वागत है कमाल के नए वीडियो में तो ये वाला 1v1 होने वाला है आखरी 1v1 क्योंकि जैसे आप सब को पता है कि पबजी बैन हो गया है तो हम ये आखरी 1v1 किसके साथ करेंगे आप गैस कर लो ये आपको ये वीडियो मैस के पस्पेक्टिव से देख देखना चाहते हो तो लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में तो दोस्तों पबजी बैन होने वाला है मुझे लगता है कि वापस आ जाएगा कोई और कंपनी बना लेगी तेंसेंट वाली एंसेंट नहीं तो को और कम निकाओ अब ये पबजी मॉबाइल का वर्जन बना लेगी लेकिन और भी कई सारी गेम से जो हम खेल सकते हैं और ये देखो सामने आ गया है हमारा और माद गया भाई इसे के साथ हमारा स्कोर लेवल हो चुका है और भाई ये हमारा जो माई है वो प्रो प्लेयर है और आप देख रहे हैं कि मेरे 100 आर्पी हो चुके है अरे कहां चड़ गया ये मेरे 100 आर्पी हो चुके है और ये 100 आर्पी किस ने किया बता ये मैस नहीं कि यह है तो यह मैस कब से तीन पता नी जब से मैस हमारे साथ आया कितने साल हो गया है क्या बात करते हैं तो एक साल हो गया तब से यह बोल रहा है कि तो 1v1 करी लेते हैं तो इसे के साथ मेरे तीन किल हो गया अब पता नहीं है ऐसा नूबडे की तरह क्यों बिहेव कर रहा है लेकिन यह बंदा सही में प्रो है देखो मेरे से 100 अर्पी नहीं हो रहे था इसलिए मैंने इसको दिया था 100 अर्पी करने के लिए और देखो काफी अ 100 अर्पी उसने एक विक में ही कर लिये क्या हो गया भाई तेरे को किया हो रहा मैं हार रहा हूं पबजी जाने का गम है इसलिए यह खेल नहीं पा रहा है बहुत रो रहा था यह मैश कि क्या हो गया पबजी बैन हो गया रो रहा था इसी के चक्कर में यह अच्छा खेल नही है अब देखते कि यह बाई सब कहां से आते हैं ओ ओ ओ ओ पीछे से हमला पीछे से हमला कहां से हमला करता है यह पीछे से हमला हो गया और देखो हमें तो वह दीख नहीं रहा फिलाल कहां पर है कहां पर है यह महेश और यह रहा अरे मरना मरना चाहिए यह और इसे के साथ मर गि बाई हाईडेंसिक खिलने में तुम चैंपियन है और फिलाल देखो भाई आखरी 1v1 में फिलाल के लिए आखरी 1v1 है आगे क्या होगा पता नहीं कि अरे किस साइड है तेरा खेमा मुझे तो यादी नहीं तेरा खेमा किस साइड में भूल गया अभी किस साइड से आएगा यह मैश तो फिलाल के लिए आखरी 1v1 है आगे का देखें कि पड़ी इसको काफी अच्छी से पड़ी है बाग रहा था यह बाई सार बाई बॉलिवूड हाईडेंसिक खेल खेल के प्रो हो गया बाई समझो अभी गया यह डेमेज है डेमेज है अभी मेरा कॉंफिडेंस थोड़ा हाई है दो चार किल क्या कर लिए मैंने कॉंफिडेंस हाई हो गया मेरा और इसी के साथ अभी फिलाल तो आदा मेच होने को आया है और अरे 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 ऐसे पीछे से वार करने वालो गलत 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 मोड लिया बाई साबने गलत मोड लिया बाई तुने ओ मर गया बाई तो इसी के साथ अभी साढ़े पाँच मिनीट बचे है और मैं अभी चार पॉइंट से आगे हूँ अभी इसको इसको एडवांटेज रहेगा किदर आई ये चलो बाई और इसी के साथ अपने महेश को मार दिया है और भी हम लीड में चल रहे है तो दोस्तों अगर ये वीडियो महेश के पस्पेक्टिव से देखना है तो लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में ओ मरा क्यों नहीं मरा क्यों नहीं ये तो फिलाल अभी तो बोलने कमेनी और पहले तो फिलाल जैसे आदा मैच हो चुका है इस मौतरमा ने बता दिया है ओ भाई ये मरना चाहिए था वन एच्पी बचा दो ना कितना एच्पी बचा बता मेरा तो ना 50% से तोड़ा चल जोटे किदर है आज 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 ये पीछे से वार करने वाला है ये अभी पूरा किदर है मुझे तो दीख नहीं रहा है ये कहां से कहां से आते है ये लोग मेरा ये कुर्टा दीख रहा होगा ये पीछो वारा हिलिल करता है वो मर गया अगर ये खुदा नहीं होता तो शायद मैं उसको ना मार पाता तो दोस्तों ये वीडियो का मैस के परस्प्रेक्टिव से देखना है तो आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में जाके देख लेना गलाइड करके बहुत बड़ी गल्ती कर दी भाई शाब ने तो भाई इसी के साथ मेरे स्कोर हो चुके है डबल और अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जली से सब्सक्राइब कर लो तो अब आलो पैड क्दो्शन शूड तो नहीं कर रहे है रुकजा रुकजा यह पर अछी वन मीवन होना है डिलो भाई मानसी प्रीया अभी किसी से बात करीया तो आ या पे रेकरोजऱ हिए अभी माइक उन मत कर ना कूई और मरा क्यू नहीं है मैं जल्दी लेट जाता हूँ तो इसी के साथ भाई अभी तीन पॉइंट ही चाहिए मिलब चार पॉइंट ही चाहिए मेरे से आगे निकलने के लिए अभी थोड़ा बच के खेलना पड़ेगा यह अपनी पोजिशन चेंज करके आएगा किदर आजा सामने बाई साब किसी के साथ बाई मेरे दस पॉइंट है मैश के आठ अभी काफी अच्छा प्रो बन गया यह बंदा ऐसे नहीं मरेंगे हम आजा भाई आजा अभी धाई मिनिट का समय बचा है ठाई मिनिट का समय बचा है और भाई साब को पता ही नहीं मैं कहा हूँ अरे यार क्या हो क्या राई यह बाई साब देखो काफी आगे निकल चुका है अभी एक पॉइंट ही पीछे है मेरे से ओ बचका है किदर किदर यह है किदर चलो इसी के साथ इस बार अच्छा किया मैंने लेता नहीं तो सिर्फ दो मिनिट का समय बचा है और हमारे 11 पाइंट हो चुके बाई यह आखरी वन वी वन देख लो बाई क्या काटे की टककर हो रही है यह बहुत काटे की टककर हो रही है और अभी हमें मायश को मारना है तो अभी देखो टाइम देखो टाइम एक एक सेकंड अभे यह मत यूज़ कर कोई और चीज़ यूज़ नहीं करनी है अरे यह उस्तान ने बॉलिवड भी है आपके आपके उपन में यूज़ नहीं किया मुझे पत है अंदे हो जाएगा नहीं यूज़ करना है भाई यह यूज़ नहीं करना है इसी के साथ हमारे बारा किल सोच होते हुए और भाई साब यह हो अरे यार मेरे पोजिशन की अरे मेरे गोलिया नहीं है ओ भाई मैं गोलिया उठाना ही भूल गया भाई गोलिया नहीं है मेरे पर मामू बनाया तो फिलाल एक मिनिट का टाइम बचाए अभी मैं चाहूं तो इसको हाईडेंस से खिला सकता हूं अच्छी तरह से लेकिन भाई हम यह सा नहीं करेंगे हम हेड ओन जाएंगे और इसे के साथ हमारे 14 किल्स होते हुए और दोस्तो एक डिफरेंस यह है कि मैं यहाँ पर एमूलिटर बे खिल रहा हूं और यह महेश जो खिल रहा है मॉबाइल बे तो थोड़ा तो डिफरेंस रहेगा तेरी तो क्या 30 सेकंड में 30 सेकंड में महेश मुझे चार बार मार पाएगा आईए देखते हैं अगर मैं गोली भी ना चला हूं तो भी यह मार नहीं पाएगा आखरी 20 सेकंड आखरी 20 सेकंड देखते की क्या होता है पहले हम थोड़ी सांस ले लेते हैं और यह इसी के साथ हमारे 16 किल्स होते हुए और आखरी 5 सेकंड आखरी 5 सेकंड मार ले ले भाई मार ले तेरे को मार ले दिया भाई तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो मैस के perspective से देखना है तो link आपको मिल जाएगा description में